आज आप प्रभू की प्रेजन्स में हों यह ओनलाइन सुन रहे हों यह प्यूर ग्रेस आपकी लाइफ के उपर यह प्यूर ग्रेस है आप जैसे हजारों लोग आना चाहते लेकिन यहां नहीं अगर आप यहां हो तो आप पहले से ग्रेस के नीचे हो लुका की पुस्तक दस उसके तीस को मैं बढ़ता हूँ एक मनुष्य यरुशलम से यरीहों को जा रहा था कि डाकों ने घेर कर उसके कपड़े उतार दिये मार पीट कर उसे अध्मरा छोड़ कर चले गए और ऐसा हुआ कि उसी मार्क से एक याजग जा रहा था प्रंतु उसे देख कर कतरा कर चला गया उसी रिती से एक लेवी उस जगा पर आया और उसे देख कर कतरा के चला गया प्रंतु एक सामरी यात्री वहाँ आं निकला और उसे देख कर तरस खाया और उसके पास जाकर उसके घाओं पर تेल और दाखरस ढाल कर पटिया बांधी और अपनी सवारी पर चढ़ा कर सराई में ले गया और उसकी सेवा टहल की और उसने दूसरे दिन दो दिनार निकाल कर सराई के मालक की दिये और बोला इसकी सेवा टहल करना और जो कुछ तेरा और लगेगा मैं लोटने पर भी तुझे भर दूँगा सब बोलो आमेन जाएंगे दुनिया के द्वारा जबी भी आप परमिश्र का वचन सुने तो आपको ये भी दिमाग में रखना है कि आप एक शरीर भी हो आप अकेली आत्मा नहीं हो अकेला शरीर नहीं हो जो भी आप सुनोगे 100% उसे याद नहीं रख पाओगे तो इससे अच्छा ये है कि आप जो कुछ सुनते हो उसे लिख के रखो क्योंकि जबी भी शैतान आप पे अटेक करें आपकी लाइफ को डाउन करें आप उससे लिखे हुए वचन को जब दोबारा रिवाइस करते हैं परमिश्र का आत्मा आपसे बात करता और आपको फ्री करता है आज भी 2004-2005 की डा करने को मिलता लिखा एक एक यात्री यरूशलम से यरीहों को जा रहा था अगर आज आप इस इन वचनों को अपने सुना तो आप इस बात को याद रखो कि कर्स आपकी लाइफ में कभी काम नहीं कर पाएगा और यह एक ऐसा आत्म है जो क्रिश्चन लोगों के पीछे भी पड़ा रहते हैं और चर्च जाने के बावजूद भी लोगों की लाइफ में काम करता है जब तक उस आत्मा से लोग आजाद नहीं हो जाते हैं अलिलूया को अगрокरा अपको ध्यान से सुनने लिख है एक यात्री यरुश्रम से एक मनुष्य यरुश्रम से यरिहों को जा रहा था तो पर मेश्वर यश्य मसीज चब यह स्टोरी सुना रहे थे तो यह सची स्टोरी थी के यह परमेशों को एक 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 जाम्पल नहीं दी यह एक एक रेयल स्टॉरी परमेशों सुना रहे थे यरुष और मतलब है उंचा स्थान के आशिश का स्थान शांती का स्थान और यरीहों का मतलब है प्लेस ऑफ प्रिसेप्शन एक ऐसा स्थान जो आपके दिमाग में बना हुआ है लेकिन असली नहीं है हालिलुया जबी एक व्यक्ति परमेश्वर के स्थान को छोड़के उस थान का पीछा करेगा जो स्थान शैतान ने उसके दिमाग में पैदा किया हमेशा उस पर अटैक होगा तो कि बाइबल कहती जैसे वो य यरूशलम से यरिहो की और जा रहा था उस पर अटैक हुआ यरूशलम उची जगह और यरिहो नीची जगह जबी एक विश्वासी अपने उचाई वाली विश्वासी जिंदगी को छोड़के जब नीचे जाना शुरू होगा तब उस पर शैतान का अटैक होते हैं इसलिए ुआ आपशाए बाड़ा तोड़ेगा सांप उसको ढसेगा को है आप ये बात याद रखो आपकी life की responsibility पर मेश की नई है वह आपकी जब परमेश्वर आपको उधार देते हैं वो आपको पावर देते हैं आपको ताकत देते हैं आपको मना करने की परमेश्वर में चलने की शैतान को डांटने की और जैवंत जीवन जीने की पर उस ताकत का इस्तेमाल किस ने करने हैं आप ने करने हैं आपको एक अलमारी दे गई एक में चंग्याई है एक में बरकत है एक में छुटकार है एक में फाइनस है एक में फैमिली है अगर आप रोते रहेंगे लमारी के सामने चावियां हाथ में बगड़के कि मेरे को चंग्याई चाहिए और आप उस तरवाजे को खोलेंगे नहीं आप चावी का इस्तेमा आटेक रहां ने उस पर और एकude किया है अ कि याद रखने अगर आके राइफ दो गंडे प्रार्थन गया तो अगले छे मही ने वो धाइगंडे होने चाहिए आमेन वो नीचे नहीं आने चाहिए आपकी फास्टिंग नीचे नहीं आने चाहिए शैतान का आपको दुनिया दिखाने का मकसद यह है आपको वेवी चार में लेके जाने का मकसद यह है कि आपकी स्पिर्चुल लाइफ नीचे जाए ताकि वो आप पे अटेक क सके कियो कि आप promise child है आपistant की संतान है याद रखो आप लोग नहीं हो आप लोग नहीं घ्र just a promise child to आपके साथ एक वाइदा जुड़ा हुआ प्रमेश्वर का आपको सिर बुनाने का वाइदा ऊंचा करने का वाइदा आशिशित करने का वाइदा इतनी वर्कत देने का वाइदा कि जगा नहीं होगी आपको चंगे रखने का वाइदा आपको बचाए रखने कितने मेरी बात को समझ रहें यह यह प्रॉमिस हैं आपके ऊपर आप प्रॉमिस चाहिल्ड हैं आप वाइदों की संतान है परमेश्वर ने का इस हाग क्योंकि तेरे फादर के साथ अबराहम के साथ मैंने एक प्रॉमिस किया था उस प्रॉमिस के चलते मैं तुम्हें आशिश दूंगा आमेश्वर यूश्वर ने का था तुम्हें आशिश का मूल होगा आमेश्वर ने आप इसमाईल नहीं हो आप इसहाग हो इसमाईल शरीर से पैदा हुआ था फ्रस्ट्रेशन से पैदा हुआ था इंपेशन से पैदा हुआ था इसहाग प्रतिग्या और विश्वास से पैदा हुआ था आप शरीर से पैदा हुए से जब माता बिता के मिलाप से पैदा हुए पर आत्मा से पैदा हुए जिस दिन आपने बैप्टिजम लिया और परमेशो को जाना अब आप शरीर की नहीं आत्मा की संतानों वाइदे की संतानों आमेन और एक वाइदा आपके साथ जुड़ा आपको ग्रेट करने का वाइदा उचा रखने का वाइदा दुश्मन आपकी लाइफ टाइम जब तक आप बूड़े वोगे प्रभू के पास नहीं जाते आपके कभी हावी होने ना पाएगा लेकिन आपको ये बात ध्यान दखने है कि वो दुश्मन तभी हावी हो पाएगा जब वो आपकी आत्मिक जिन्दगी को डाउन करेगा ये रूश्मन में जब तक वो था उसपे कोई अटेक नहीं था जैसे ये रूश्मन को यरी हो जा रहे है बाइबल कहते हैं उसपे अटेक हुआ लोगी आपकी लाइफ में शैतान तब अटेक करते हैं जब आपकी स्प वितरताई का लेवल कम हो आपको समझ आना चाहिए कि शैतान की मर्जी क्या है वो क्या करना चाहता आपकी लाइफ में तो कि शैतान का काम ये है परमेश्वर के बच्चों को डिस्ग्रेस करना उनको शर्मिंदा रखना उनको आशिश में बढ़ने ना देना ताकि वो सब्सक्रेटों के काम में जब चेलों को बोला गया कि हमारी विद्वाओं को याद नहीं किया जाता तो चेले बोले लोग चुन लो साथ लोग चुने गए जो विद्वाओं के खाने का और उनके कि इंतिसामों का ध्यान रखते थे पर उन्होंने एक बात बुली काते हम तो वचन और प्रार्थना की सेवकाई में ही लगे रहेंगे अमीन उन्हें मालूम था ये बात कि खाना खिलाओ कोई प्रब्लम नहीं कपड़े दो कोई प्रब्लम नहीं पर यह हमारा मेजर काम नहीं हमारा मेजर काम है वचन और प्रार्थना की सेवकाई में लगे रहना क्योंकि लोगों का उध्धार प्रार्थना और वचन की सेवक नहीं दिए कि वो प्रार्थन और वचन में कम हो सके है कि हालेलुया है और मैं लिखा 23 में आ कि जब पर मेश्वर इसरैलियों लेके आया तो तो पता क्या लिखा पर विश्वर ने है मेसे ने का मैं आपको वचन पढ़ाऊंगा बाद में वो पढ़ने में मज़ा आएगा आपको आप ध्यान से सुनना उसको पहली बात आपकी स्पिरिच्वल लाइव नीचे की बजाए कहा जानी चाहिए उपर आपकी प्रेयर का टाइम बढ़ना चाहिए कम नहीं होना चाहिए इस टमबर से कि मेरा जैसा होगा आपने लयात में कभी नहीं किया अचाहिए मैं हवी भोता रहा हुँ पर मैंने वाच्डा किया प्रेयर और फट्री डिकेशन की साथ मैं entrepreneur में लोगों पेおお सिरुफ मिटिं good कि जो आ रहे है इस चर्च में आपके लाइफ के उपर और मेरी लाइफ के उपर वो किताबों में लिखे जाने वाला है वो history बनाने वाला है चर्च और आपको यह बात समझ नहीं कि परमेश्वर आत्म हैं, वो आत्म है इसलिए उसने कहा था कि इश्माइल से तरह वंश नहीं होगा, क्यूं? क्योंकि शरीर के काम तो जिता नहीं सकते इस हाग से तरह वंश कहलाएगा, अगर तू आत्मा के दोरा चलेगा, तो परमेश्वर का पुत्र कहलाएगा, अगर शरीर के अनुसार चलेगा तो मरेगा, आत्मा के अनुसार चलेगा तो जिएगा Hallelujah बाइबल कहती ही जब अटैक हुआ क्योंकि वो नीचे को और जा रहा था जिस तरह नियोमी उसके पती दोनों बच्चे पे हुआ था जब यहूदा से कहां जा रही थी यहूदा के बैतलहम से मुआब यहूदा का बैतलम जहां परमेश्वर का प्रेजन्स थी जहां पर मुआब जहां वो जाती थी जो बाप और बेटी के मिलाब से पैदा हुई थी पाप से पैदा हुई थी और परमेश्वर उससे नफरत करता था जबी भी आप स्पिर्च्वल लाइफ के साथ कंप्रोमाइज करेंगे शैतान आप पर अटेक करेगा और यह उसका मेजर काम है आप पर अटेक करके आपको इस तरह से रिप्रेजन्ट करना कि परमेश्वर का हाथ आपके सिर के उपर नहीं यह उसकी फाइट है यह उसकी ल पूत ना होने पाए है हालेलुया आप गवाही प्रणे के लिए चुने गए आप पेसे एक बीजन ऐसा नहीं एक भी अगर यह आप यह वर्ड पर खड़े रहेंगे यह वचन सुनेंगे और इस वचन को फॉलो करेंगे कोई चांस नहीं है 99.99999 नहीं मैं करा हंडर्ड परसंट आपके गवाही श्यूर है हंडर्ड परसंट ओ आमीन छोटा चर्च आपको यह बात बड़े ध्यान से समझ नहीं है आमेन लिखा एक लेवी वहां पे आया और उसे देखा अच्छा इसको मार पड़ गया मेरी मीटिंग का टाइम हो रहे हां एक याजग वहां पे आया कत्रा के चला गया लिखा एक सामरी यात्री वहां पे आया एक यात्री वहां पे आया कि हां कौन था वो यात्री कि आप कंप्लेंट कर दो कि अपनी लाइफ में कि फ़लाने बंदने मेरी हेल्प ने की उसने मेरी हेल्प ने की पर एक बात हमेशा आप याद रखो जो यात्रा पे हो उसकी हेल्प भी वही करता है जो यात्रा पे हो आमेन आप एक यात्रा के उपर हैं या नीचे या उपर आप Christian life में आप एक जर्नी में आपको परमेशो को आपको बुलाने का एक मकसद है एक टार्गेट रखा है परमेशो ने आपकी life के लिए आप जर्नी में आपकी help भी वही करेगा जो खुद जर्नी में अगर मैं किसी जर्नी पे हूँ मैं किसी यात्रा पे हूँ और मेरे को मालूम है कि वो मेरा मकसद है और मेरे को पता है कि वो मकसद मैं अपने आप काम्याब नहीं कर सकता हूँ मुझे परमेश्वर की help की जुरुत है और grace की जुरुत है तो रास्ते में जब कोई मदद मांगने के लिए मेरे पास आएगा कि मुझे मदद चाहिए बोलो मुझे मदद वीजन वाले लोग ही दर्शन वाले लोग ही परमेश्वर के वचन पे खड़े रह सकते हैं जिनका एक दर्शन है कि नहीं मैं वेबीचार नहीं करूँगा क्यों मेरे ये वीजन है मैं वहाँ जाना चाहता हूं यह हूं चाहिए पे यह सामर्थ पे यह वर्दान को बाना चाह तो आपके भाई ने आपकी हेल्प ने की या आपकी भूआ ने आपकी हेल्प ने की आपकी यल्म वही कर सकता है जो कुझ एक यात्रा के ऊपर है और परमेश्छा आपको divine help लगा इस मीटिंग के बाद अब अगर मेरा वो टारगेट मेरे सामने खड़ा है तो मैं help करूंगा मैं दया करूंगा तो कि मुझे मालूम है वो target मेरी शरीरिक ताकस से बाहर है आपको मालूम है यह चंग्याई जो डॉक्टर ने बोल दिया possible नहीं यह बेबी आप नहीं हो सकता आपको मालूम है कि आप एक जर्नी के उपर है अब आपको उस जर्नी को पूरा करने क के लिए आत्मिक ग्रेस की जुरुरत है अब आप लोगों की दुहाई को कैंसल नहीं कर सकते आप अधिंगी के बीना नहीं चल सकते लोगी अगर आप यात्रा के ऊपर है तो यात्रा तभी सफल होगी जब आप एक दर्शन में होंगे तो यापके सामने टार्गेट रखा ह हुआ है आपने वहां पहुंचना है आपने अपने फैमिली के गरीबी के कर्स को खतम करना यह आपका टार्गेट है हां माल लोकर अगर यह आपका टार्गेट है कि आपने अपनी फैमिली के कर्स को खतम करना है तो जब आपको कोई भर्माने वाली लड़की या लड़का म अगर आपका टार्गेट है कि मेरा ये टार्गेट है तो आपका मालूम है कि शैतान आप पर अटैक करने की कोशिश करेगा ताकि मैं आपका वो दर्शन लंबा कर सकूं लेट कर सकूं या कैंसल कर सकूं इसलिए अयूब ने कहा जब वो परिक्षा में फसा उसने कहा कि मैं विद्वाओं का विद्वाएं मेरे कारण आनंद के मारे गाती थी कि अगर हजार रुप्य देना होता था मैं उनको मकान बना के देता था कि उसने का अनाथों का मैं सहायक रहा हूं पर देशियों का हाल मैंने जान बूच के बंदे भेज के पुछवा लिया कि उसने मदद की क्यूं क्यों कि वह एक जर्नी पे था और जब उसे जरूरत पड़ी पर मिश्वर ने उसकी मदद की उस प्रिक्षा से बाहर आने के लिए हाँ या ना आप अपनी लाइफ में वही काटते हैं जो आप बोते हैं आपको यह ध्यान रखना है अगर आगर आप हेल्प करेंगे लोगों की आप वचन पर चलेंगे आमें अपनी कम्यों को खटम करने की कोशिश करेंगे पूरी जो कि आप कहां पे हैं एक जर्नी में और अगर आप यातरा पर हैं को यातरी आपकी हल्प करनी वाला है जो खुद विजन में होगा वो आपकी हेल्प करने वाले हैं प्रभू आपकी लाइफ में मैंने ये बात नोटिस किये और बड़ी जबर्दस्त नोटिस किये आप जैसे होते हैं आपको वैसे लोग मिलते हैं कि dei जूंट में संव लोगों को छोड़ दो कि हैं चुखली को ढूंड़ लेगा हुऊ हं है के पापी पापी को ढूंड़ लेगा चोर चोर के पास बैठा होगा खाब्स त्रॉंद दखा हाँख ओक मैंने बात बोली थी अच्छा husband पाने के लिए good body shape की जुरूरत नहीं good character की जुरूरत अच्छी wife पाने के लिए ज्यादा अमेरी की जुरूरत नहीं एक character की जुरूत अगर वो आ गया God bless you congratulations क्योंकि अच्छा करेक्टर अगर है तो बंदा अपनी लाइफ में एक जगह तो रहने वाला नहीं बढ़ने वाला है बढ़ने वाला हंड्रेड परसंट आमेन आपका प्राइम टार्गेट क्या है कि अपनी स्पिरिच्वल लाइफ में मैंने नीचे की और नहीं कहां जाना है उपर की और जब वो नीचे की और जा रहा है तो शैतान ने लिखा डाकों ने अटेक किया उसके कपड़े उतारे आदमरा छोड़के उस चले गए और किसी ने हल्प की और लिका दाखरस और पटियां बांध कर उसके जखमों पे लगाया तुबारा पढ़ो उस वचन को कि दाखरस और तेल और दाखरस ठाल कर उसकी पटियां बांधी और उसको सवारी पे चड़ा के सराई में ले गया तेल और दाखरस का मतलब अगर आप बाइबल में ध्यान से पढ़ें तो ये शुबसी ने दाखरस का प्याला लिया था और कहा था ये मेरा क्या है लहू है जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है जब भी दाखरस का जिकर आए तो वहां पे रिपेंटेंस का जिकर आता है तौबा का जिकर आता है निर्गमन 23 जब हम पढ़ते हैं उसकी 23 आयत को लिखा इस रिती से मेरा दूत तेरे आगे आगे चल कर तुझे एमोरी हिती परिजी कनानी हिब्भी यबूसी लोगों के य और मैं उनका सत्यानाश करूंगा तू उनके देवताओं को दंडवत ना करना ना उनकी उपासना करना ना उनके से काम करना वरन उनकी मूर्तों का पूरी हिती के साथ सत्यानाश कर डालना उन लोगों की लाटों को टुकड़े टुकड़े करना तू अपने परमेश्वर य आशिश देगा और तेरे बीच से रोग दूर करेगा तेरे देश में ना किसी का गरब गिरेगा ना कोई बांज होगी तेरी आयू मैं पूरी करूँगा अगर कोई बंदा शैतान के अटेक के नीचे है जिस तरह वो यात्री था तो लिखा परमेश्वर हेलपर भेजेगा जैसे आज आप वचन सुन रहे हो और दूसरा परमेश्वर ने का दाखरस और तेल के द्वरा उसकी हीलिंग की गई एक खुश खबरी है आपके लिए शैतान ने जुम्मर जी आपके साथ किया हो अगर आप जीवित हैं मेरी आवाज सुन रहे हैं आप फिर से उंचाई पे जा सकते हैं उसने कुछ भी क्यों ना किया हो लेकिन उसके लिए परमेश्वर ने कंडिशन देई एक बंदा था मैं हमेशा परभावित होता था उससे उसके अंदर एक कमी थी और मैंने बहुत बार उसको भूला मैंने का यह तेरे अंदर कमी है तुने इसको दूर करना है कि कई बार जब आपकी लाइफ में रिजल्ट नहीं होता तो लोग सोचते हैं कि यह आम व्यक्ति है तब यह चर्च शुरू होई थी अभी पांसास्सो एक हजार लोग आते थे जिस चर्च का वो मेंबर तो वहां पर चार हजार लोग थे उससे लगता था यह मुझे क्या बताएगा मैंने जो उसे बताया था उसमें आपको बताता हूं निर्कमन 23 उसकी 13 आयत जो कुछ मैंने तुमसे कहा है उसमें सावधान रहना दूसरे देवताओं के नाम की चर्चा ना करना वरन वे तुम्हारे मूं से सुनाई भी ना दें जब परमिश्व इस्राइलियों को ले के आ जानद को हैं ना करना है और पेंटेंस तौबा में रहना इस लिए लिका दाक्रस के द्वारा उसके सारे रोग और उसके सारे सक हम जो थे वह दूर किये गए परमेश्व का लहू परमेश्व के लहू का मतलब है उसके लहू पर विश्वास करने का मतलब है रिपेंटेंस असली तौबा करनी जिस तौबा के वचन से प्रभी इश्युमस्री ने प्रचार शुरू किया था कि तौबा करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य निकट आजुक है बिना तौबा के आप कभी भी जो खोया है इश्युमस्री से वापिष नहीं ले सकते हो चाया आप लाखो करोड़ो रुपे का चंदा क्यों न करते हो आप किसी भी विद्वा की Peach क्यों न करते हुँ आप जो भी शारिदी काम कर लें लेकिन वो काम्याब नहीं होंगे जब तक आप दाखरस यानि इश्यमसी के लहू के उपर विश्वास नहीं करेंगे अगर आप दुश्टात्मा से छुटकारा पा चुके हैं और आपका बप्तिस्मा नहीं हुआ तो वो छुटकारा लंबा नहीं है लेकिन अगर आपने बप्तिस्म ले लिया तो कि बप्तिस्मे का ही असली मतलब है कि परमेश्वर के लहू पर विश्वास करके उसके लहू पर अपना तनमन लगा के कि उसका अलहु मेरे लिए बहाया गया, वो मेरे लिए मारा गया, गाडा गया और जी उठा, उस पर विश्वास करने से ही आप असली तौबा के मालिक बनते हैं, आमीन अगर आप यह चातने की शैतान ने जो कुछ छीना वो वापीस आया आपकी लाइफ में, जो कुछ आपकी लाइफ में अटैक है, आपकी किसी भी लाइफ के किसी भी एंगल से, तो यूश्वास ने का दाखरस और तेल लगा कर उसके जखमों पर बांदी गई, जब तक वो च मैंने नहीं देखा पंजाब में ऐसा बंदा, मैंने नहीं देखा ऐसा व्यक्ति जिसको परमेश्वर के बाइबल की इतनी नौलेज और दूसरी भाशाओं में, एक कमी थी उसके अंदर, नाम बहुत लेता था वो दूसरों का, इतना नाम लेना उसने, इश्वमसी का परच सांपल देने वक्त भी मत लेना, उनकी चर्चा तक ना करना, उनको दंडवत ना करना, एक दिन उस पर अटेक हुआ, वो अटेक इतना भारी था, उसकी जान पर बनाई, धीरे-धीरे-धीरे बच गया, लेकिन चार-पाइन साल में फिर मर गया वो जवान जब, आज वो एडिकेटेड, पवितरताई में, बोने में, कोई कमी नहीं थी, लेकिन उसकी देथ हो गया, और छोटे बच्चे छोड़के गया वो, और मैं हमेशा उसे बोलता था, कि मत ले नाम, परचार करते वक्त भी, एक्सांपल देते वक्त भी, जिस जहां से तु निकला, वहां से किसी एंगल से भी मत ले, क्योंकि अगर आप हीलिंग चाहते हो, अगर आप छुटकारा चाहते हो, तो यूश्य मसी ने लिका, दाखरस और तेल बांध कर उसके नर्गाओं को नर्माया गया और चंगा किया गया, अगर आप रिकावर करना चाहते हो, आपको तौबा करनी पड़ेगी, और परमेश्व के ब्लड के उपर विश्वास करना पड़ेगा, हालिलूया, परमेश्व ने कहा, अपने मूँ से भी नाम मत लेना, दंडवत मत करना, और मैं तुम्हारे बीग से रोग दूर करूँगा, मैं अपने वाइदे तुम्हारी जिंदगी में पूरे करूँगा, अन जल पर तुम्हारे आशिश और बरकत दूँगा, हालिलूया, और वो मर गया हूँ, कहीं पर गया था वो उस पर एक हास्ता हुआ, उसके बाद उसके लाइफ नीचे जाती गई, जाती गई, जाती गई और खतम, परमेशवर ने आपको विक्टिम होने के लिए नहीं चुना, आपको पॉजिटिव बनाने के लिए चुना उसने, आपका नाम जब लोग लेंगे, आपकी गवाही जब देंगे, आज बिली गराम का लोग नाम लेते हैं, तो लोग एक सफल सेवक को याद करते हैं, जो में ऐसे बनो कि आप जो कर रहे हो आपके वन्षो जनरेशन तक जाए और यह पॉस्टीबल है अगर आप परमेश्वर के वचन को पकड़ लोगे और उस पर आडे और खड़े दोगे कोई माइन नहीं करता क्या सिच्वेशन आपकी लाइफ में आए हालेलुया आफ ए क्रिष्चन हो हाई है ना उसके लहू से धुले ओ, आपका गाम है परमेश्वर का काम दिखाना प्रभू की महिमा को दिखाना परमेश्वर की ग्लोरी को दिखाना कै इसके लिए परमेश्वर को चुना आमें मैं हैरान हूँ कोई लोगों से क्या तुमारी अकल जो घास चरने गई है बड़े आपको जो आप उन्हें मिलेंगे आपको ऐसा लगेगा गई इसके जैसा आत्मिक व्यक्ति नहीं जब आप उनकी केस सुनेंगे मेरा ये प्रॉब्लम है घर में ये हो रहे हैं मेरी फैमिली में ये हैं मेरे पापा को ये और अगर आप उनकी फेस्बूक चेक करो तो क्रिश्चन होने के बाब जूद कोई गाना नहीं है बॉलीवूड का जो अपने अपनी मैरिज में वो नही घंगे जाम होब नहीं करेंगे को रिती रिवाज नहींगे उटने चोड़ेंगे सब कुछ करेंगे और परमेश्व करेंगे अपशनदे हर्मोनियम पकड़के एक भजन भी गाएंगे आप कैसे एक खृष्चन हो आप क्स्छिचन नहीं हो आप एक ब्लेक वोटो गाला